नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अंकित और आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल MeditopTv में। आज भी हम आपके लिए एक और महत्वपूर्ण जानकारी लेके आए हैं। कृपया video को last तक देखें और पूरी जानकारी प्राप्त करें। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आज की जानकारी में हम आपको बताएंगे NSI यानी needle stick injury क्या है, होने पर हमें क्या करना चाहिए और needle stick injury कैसे कैसे हो सकती है। चलिए बताते हैं। दोस्तों, needle stick injury उन हेल्थ केयर वर्कर्स को होती है जो डायरेक्ट पेशेंट के कांटेक्ट में होते हैं या जो बायोमेडिकल वेस्ट हैंडल करते हैं। देखिए, जो पेशेंट का काम कर रहा है, चाहे वो लैब वाला हो, सैंपल ले रहा हो, चाहे वो इंजेक्शन लगा रहा हो, चाहे कोई सर्जरी कर रहा हो, उन लोगों को अक्सर needle stick injury होती है। Needle stick injury कब होगी? देखिए, अब मैं आपको दिखाता हूं। मेरे पास ये सिरिंज है, ये कैप है। हम recap करने गए और जरा सा हमारा ध्यान भटका तो ये हमारे हाथ में घुस जाएगी। इसलिए कभी भी निडल को recap नहीं करना है, किसी भी कंडीशन में recap नहीं करना है। सीधा सीधा इसको Sharp container यानी पंचर प्रूफ container में सीधा सीधा discard करना है और सिरिंज को यानी प्लास्टिक वाले पार्ट को रेड बिन में डाल देना है। अगर आप इसको discard नहीं करेंगे, recap करने की कोशिश करेंगे तो अक्सर आपके हाथ में लग जाएगी और आपको needle stick injury हो जाएगी। एक होती है 26 गेज की निडल, जिससे अक्सर शुगर चेक किया जाता है, अक्सर आरबीएस चेक करने के लिए उसका use करते हैं। उसकी जो निडल होती है वो छोटी होती है, 26 गेज की होती है। जब भी हम उसको recap करने की कोशिश करते हैं, जो कि हमें recap नहीं करना चाहिए, लेकिन कुछ लोग उसको recap करते हैं और वो नहीं दिखती है, हाथ में घुस जाएगी, needle stick injury हो जाएगी। सर्जिकल ब्लेड्स, जब हम सर्जिकल ब्लेड्स का use कर रहे होते हैं तो अक्सर सर्जिकल ब्लेड्स लग जाते हैं, या हम उनको स्कैल्पल से निकाल रहे होते हैं तो हमारे हाथ में लग जाएगा। कुछ लोग क्या करेंगे, उनको डायरेक्ट हाथ से ही निकालने की कोशिश करते हैं, जो कि नहीं करनी चाहिए। इंस्ट्रूमेंट की सहायता से उसको स्कैल्पल से निकालें और सीधा सीधा discard करें, हाथ से निकालने की कोशिश ना करें। अब बात आती है सूचर। जो ये सूचर वाला धागा होता है, इसकी जो निडल होती है, जब हम सूचरिंग कर रहे होते हैं, स्टिच लगा रहे होते हैं, तो जब हम इसको ऐसे चलाते हैं तो ये अक्सर हमारे हाथ में लग जाता है, इससे भी needle stick injury हो जाती है। कैनुला का स्टिलेट, जब हम किसी को कैनुला डालते हैं तो उसमें से स्टिलेट जो बचता है, अक्सर ये भी हाथ में लग जाता है। और इसकी एक खास बात होती है कि ये कभी भी सीधा नहीं रहता, ये हमेशा एक तरफ से इसका कोना खड़ा हो जाएगा और अक्सर ये लगता है जो काम करते हैं उन लोगों को। तो इसको भी सीधा सीधा discard करें पंचर प्रूफ container में, इसको भी बिल्कुल भी ऐसे ही ना छोड़ें। दोस्तों, निडल लगने के बाद छिपाना बिल्कुल नहीं है, ऐसा नहीं करना है कि हम किसी को नहीं बताएंगे। अगर आप नहीं बताओगे तो आपको बहुत सारी गंभीर बीमारियां हो सकती हैं। निडल लगने के बाद सबसे पहले उसको रनिंग वाटर में वॉश करें, मुंह में बिल्कुल ना दें, दबा दबा के ना देखें। अगर आपको कहीं पर निडल लगी है, अगर आप उसको दबाओगे, अगर वो इन्फेक्शन आपकी डेप्थ तक नहीं गया है और आप उसको दबा रहे हो तो वो डेप्थ तक चला जाएगा। कोई भी एंटीसेप्टिक उस पर नहीं लगाना है, कोई भी स्प्रे, बीटाडीन उस पर कुछ नहीं लगाना है। निडल लगने के बाद वॉश करिए और सीधा अपनी एनएस को इन्फॉर्म करिए। जो आपकी एनएस होंगी या होंगे वो आपका इंसिडेंट फॉर्म भरेंगे और उसके बाद फिजिशियन को विजिट करेंगे। अगर आपको पता है कि किस पेशेंट की निडल लगी है तो उस पेशेंट का और आपका viral marker टेस्ट होगा। अगर आपको नहीं पता है कि किस पेशेंट की निडल लगी है तो उस कंडीशन में आपका viral marker टेस्ट किया जाएगा। अगर जिस पेशेंट की आपको पता है उसकी निडल लगी है उसका viral marker पॉजिटिव आता है तो तभी आपका ट्रीटमेंट शुरू कर दिया जाएगा। या केवल आपका हुआ, आपका नेगेटिव आया, तो ऐसा तो है नहीं कि निडल लगते ही तुरंत आप पॉजिटिव हो जाओगे, उसमें भी टाइम लगेगा। तो उसमें फिजिशियन आपको बताएंगे कि क्या ट्रीटमेंट, क्या फॉलोअप लेना है। दोस्तों, हमने आपको इतनी महत्वपूर्ण जानकारी दी, उम्मीद है कि आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक करें, शेयर करें और साथ के साथ चैनल को सब्सक्राइब भी करें। जल्द ही मिलते हैं अगली नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।